हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.
Hello दोस्तों, स्वागत है आप सबका StudyIQ IAS Hindi पे। और आज हम चर्चा करने वाले हैं राष्ट्रपति के अभिभाषण और धन्यवाद प्रस्ताव के ऊपर। ध्यान रखिएगा, अभी हाल ही में चर्चा भी रही क्योंकि राष्ट्रपति जी के द्वारा अभिभाषण दिया गया संसद में और उसके बाद सरकार के द्वारा धन्यवाद प्रस्ताव पारित किया गया। ठीक है, तो इन दोनों के पॉलिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से क्या इंपॉर्टेंस है, पीटी में कहां से क्या क्वेश्चन बन सकता है और क्या कंसेप्ट है इसके पीछे, आ, हम हर एक विषय पे चर्चा करेंगे। तो चलिए फटाफट शुरू करते हैं। जैसा कि आपको तस्वीर में दिख रहा होगा, जो है अभी हाल ही में जो राष्ट्रपति जी के द्वारा अभिभाषण दिया गया और सरकार के द्वारा धन्यवाद प्रस्ताव पारित किया गया। तो सबसे पहले हम राष्ट्रपति के अभिभाषण की बात करते हैं। इसका इतिहास क्या है? यदि हम दोस्तों इसके इतिहास की बात करें तो सबसे पहले यूके, यूनाइटेड किंगडम, आप सबको पता है कि संसदीय शासन प्रणाली हमने कहां से ली है, तो इंग्लैंड से ली है। तो बहुत सारे ऐसे प्रोविजन जो संसदीय शासन प्रणाली को चलाने के लिए जरूरी है, हमने काफी सारे प्रोविजंस भी इंग्लैंड से ही लिए हैं। इंग्लैंड में जो वहां के राजा होते हैं, सम्राट द्वारा संसद को संबोधित करने की जो परंपरा है वो सोलहवीं शताब्दी में शुरू हुई थी और <clears throat> कहीं ना कहीं राष्ट्रपति का अभिभाषण भी उसी परंपरा को ही हमने एक तरीके से अपनाया है, मतलब वहां से इस जो विधान है इसको हमने कॉपी किया है। संयुक्त राज्य अमेरिका की भी बात करें, वहां के राष्ट्रपति ने 1790 में पहली बार कांग्रेस को संबोधित किया है। यानी संसद को संबोधित करने की जो परंपरा है ये केवल भारत में ही नहीं है, इंग्लैंड और अमेरिका जैसे देशों में भी वहां के राष्ट्रपति संसद को संबोधित करने का जो कार्य है वो करते हैं। यदि हम राष्ट्रपति के अभिभाषण की बात करें तो औपनिवेशिक काल में क्या प्रोविजंस थे, तो सबसे पहले जो भारत सरकार अधिनियम 1919 है, यहाँ पे प्रोविजन किया गया था कि राष्ट्रपति द्वारा संसद को संबोधित करने की प्रथा बेसिकली 1919 में भारत सरकार अधिनियम की घोषणा के बाद स्थापित की गई थी। उस समय राष्ट्रपति तो होते नहीं थे, गवर्नर जनरल होते थे बेसिकली, हम वायसराय भी बोल देते हैं उनको। तो वायसराय को जो दोनों सदन होते थे उनको अलग अलग संबोधित करने की स्थापना हुई 1919 के अधिनियम के द्वारा। गवर्नर जनरल का संबोधन, इस कानून ने गवर्नर जनरल को विधानसभा और राज्य परिषद को संबोधित करने का अधिकार दिया था। अब यहां से क्वेश्चन बन सकता है, एक तो हमने राष्ट्रपति के अभिभाषण की जो परंपरा है ये कहां से अपनाई है, तो हमने इंग्लैंड से अपनाई है। दूसरा, संविधान के पहले किस अधिनियम के द्वारा राष्ट्रपति के अभिभाषण की शुरुआत की गई थी, तो ध्यान रखिएगा 1919 के अधिनियम में गवर्नर जनरल को जो सदन थे उनको संबोधित करने का अधिकार दिया गया। दो चीजें पीटी के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है। अगला है, कोई संयुक्त संबोधन नहीं। हालांकि 1919 का जो एक्ट था उसमें संयुक्त संबोधन की बात नहीं की गई थी।
है ना, जैसा कि अभी भारत में संयुक्त संबोधन होता है, अभी मैं बताऊंगी, लेकिन हमने कहीं ना कहीं जो 1919 का एक्ट था उसमें अभिभाषण की बात तो कर ही दी गई थी। यदि हम उसके बाद स्वतंत्रता के बाद की बात करें तो 1947 में, 1947 में हमारा देश आज़ाद हो गया, 1950 में हमारा संविधान लागू हुआ। तो 1947 से लेके 1950 के बीच संविधान सभा को कोई संबोधन नहीं था, यानी इस बीच में कोई संबोधन नहीं किया गया राष्ट्रपति के द्वारा। ठीक है, बात समझ में आ गई। अब हम बात करेंगे संविधान लागू हो गया 26 जनवरी 1950 को, तो सबसे पहला जो संबोधन था आ, हमारे प्रथम राष्ट्रपति राजेंद्र प्रसाद जी द्वारा 31 जनवरी 1950 को पहली बार लोकसभा और राज्यसभा के सदस्यों को संबोधित किया गया। ये बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण पॉइंट है पीटी के पॉइंट ऑफ व्यू से, यानी पहली बार जो राष्ट्रपति का अभिभाषण था उसका प्रयोग भारत में, स्वतंत्र भारत में कब किया गया, तो 31 जनवरी, डेट वगैरह याद नहीं रखनी है, बट 1950 में ही जो राजेंद्र प्रसाद जी थे हमारे राष्ट्रपति उस समय के, उन्होंने लोकसभा और राज्यसभा को संबोधित किया था। जब संविधान लागू हुआ तो ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है, जब हमारा संविधान लागू हुआ तो ये प्रोविजन किया गया था कि संसद के प्रत्येक सत्र को राष्ट्रपति संबोधित करना जरूरी था, यानी संसद के प्रत्येक सत्र को राष्ट्रपति संबोधित करेंगे, अवश्य तौर पे करेंगे। लेकिन संसद के कितने सत्र होते हैं? आमतौर पे 3 सत्र होते हैं और कम से कम 2 सत्र होने जरूरी होते हैं, क्योंकि एक सत्र और दूसरे सत्र के बीच में 6 महीने से ज्यादा का जो गैप है वो नहीं होना चाहिए। लेकिन फिर हर एक सत्र को संबोधित करते और हर एक बार धन्यवाद प्रस्ताव पारित करना पड़ता, इसलिए क्या किया गया, संविधान ने, अभी मैं बताऊंगी कौन से संशोधन के द्वारा राष्ट्रपति राज्यपाल को विधानमंडल की बैठक को संबोधित करने की शक्ति दी है। हमारे संविधान ने राष्ट्रपति को भी, है ना, बेसिकली केंद्र के स्तर पे और राज्यों के स्तर पे अलग अलग राज्य के राज्यपाल को वहां की जो विधानमंडल है या केंद्र की जो संसद है, इनको संबोधित करने की शक्ति दी है। अब आर्टिकल 87 के बारे में आपको क्या ध्यान रखना है? आर्टिकल 87 में साफ तौर पे लिखा है कि दो विशिष्ट अवसरों पर यह प्रावधान करता है कि जिन पर राष्ट्रपति संयुक्त बैठक को संबोधित करते हैं। ये दो विशिष्ट अवसर कौन से हैं? एक तो नया लोकसभा बने, है ना, नए चुनाव होने के बाद जो पहली लोकसभा आएगी, यानी आम चुनाव के बाद जो नई विधायिका गठित होगी उसके उद्घाटन सत्र को संबोधित करना है, ये आर्टिकल 87 के तहत। ठीक है, तो नई लोकसभा के गठन के बाद जो पहली बैठक होती है सदन की, उसको संबोधित करने का अधिकार दिया गया है आर्टिकल 87 के तहत। दूसरा संबोधन।
प्रत्येक वर्ष संसद की जो पहली बैठक होती है, पहला सत्र होता है, जो आमतौर पे बजट सत्र हम जानते हैं, तो प्रत्येक वर्ष संसद के पहले सत्र को संबोधित करना इस अभिभाषण का हिस्सा होता है। इस आवश्यकता को पूरा किए बिना किसी नई या सतत विधायिका का सत्र शुरू नहीं हो सकता। ना तो बजट सत्र शुरू हो सकता है अभिभाषण के बिना अभिभाषण के, और ना ही जो नवगठित लोकसभा है उसकी पहली बैठक में भी बेसिकली अभिभाषण ही होता है। ठीक है, तो अभिभाषण 87 के पॉइंट ऑफ व्यू से काफी महत्वपूर्ण है। अब इसे वार्षिक मामला बनाना, जैसा कि मैंने आपको बताया, जब हमारा संविधान लागू हुआ तो भाई हमारे संविधान में यह प्रोविजन किया गया था कि प्रत्येक सत्र को संबोधित करेंगे राष्ट्रपति। लेकिन हुआ क्या, फाइनली 1950 में राष्ट्रपति राजेंद्र प्रसाद ने प्रत्येक सत्र को संबोधित भी किया था, एक भाषण भी दिया था। लेकिन 1951 में पहले संविधान संशोधन द्वारा, ध्यान रखिएगा, पहले संविधान संशोधन के द्वारा इस प्रोविजन को बदल दिया और राष्ट्रपति संबोधन को एक वार्षिक कार्यक्रम बना दिया। तो आपसे पीटी में पूछ सकता है कि संविधान की शुरुआत से ही ये व्यवस्था है कि राष्ट्रपति केवल दो मामलों में अभिभाषण देंगे, एक तो नवगठित पे और एक पहले पे, तो गलत हो जाएगा। संविधान, मूल संविधान में ये व्यवस्था थी, राष्ट्रपति प्रत्येक सत्र को संबोधित करेंगे। इस बात को संशोधित किया गया पहले संविधान संशोधन के द्वारा कि राष्ट्रपति केवल पहली बैठक को संबोधित कर देंगे तो चल जाएगा, तीनों सत्रों को संबोधित करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। बात समझ में आई? अब यदि हम देखें कि सरकार की भूमिका क्या है, ये अभिभाषण होता क्या है। बेसिकली अभिभाषण मतलब राष्ट्रपति एक भाषण देते हैं, एक स्पीच देते हैं। ये स्पीच किसके द्वारा लिखित होता है? तो सरकार के द्वारा ही। ये जो भाषण राष्ट्रपति जी पढ़ते हैं ये सरकार के द्वारा ही लिखित होता है, ध्यान रखिएगा। इसमें सरकार का दृष्टिकोण होता है, सरकार के सारे अचीवमेंट्स होते हैं जो सरकार ने पिछले सालों के दौरान प्राप्त किए होते हैं, और सरकार का विजन होता है, लक्ष्य होते हैं जो सरकार आगे आने वाले सालों में प्राप्त करना चाहती है। बेसिकली ये जो अभिभाषण होता है इसमें राष्ट्रपति इत्यादि का कोई मत का कोई गुंजाइश नहीं होती। जो भाषण राष्ट्रपति जी को लिख के दे दिया जाता है, राष्ट्रपति जी उसी भाषण को पढ़ते हैं। और इस भाषण में मैंने बताया सरकार की अचीवमेंट्स, उसके विजन्स, उसके लक्ष्य वगैरह होते हैं। अब ये अभिभाषण तैयार करने के लिए एक लंबी चौड़ी तैयारी हो तैयारी होती है। ऐसा तो है नहीं एक दिन में भाषण लिख दिया, है ना, एक लंबी चौड़ी तैयारी होती है। आमतौर पर दिसंबर में जो प्रधानमंत्री कार्यालय है वो अलग अलग मंत्रालयों से भाषण के लिए इनपुट भेजना इनपुट भेजना शुरू करने के लिए कहता है कि भाई किस मंत्रालय ने क्या अचीवमेंट किए हैं, है ना, किस मंत्रालय का क्या विजन है, क्या लक्ष्य है आने वाले सालों में। उन सभी मंत्रालयों के अचीवमेंट्स, विजन्स वगैरह को मिला के एक भाषण लिखना होता है। फाइनली इन सभी मंत्रालयों की जानकारी का संकलन किया जाता है और उसके बाद राष्ट्रपति के अभिभाषण में इस पूरी की पूरी जानकारी को शामिल कर दिया जाता है। ठीक है, उसके बाद राष्ट्रपति को यह दिया जाता है और राष्ट्रपति एज it is पढ़ देते हैं।
ठीक है, बात समझ में आ गई। अभिभाषण का इतिहास क्या है? स्वतंत्रता के बाद उन्नीस सौ सैंतालीस से 1950 तक कोई अभिभाषण नहीं हुआ। पहला अभिभाषण 1950 में राजेंद्र प्रसाद जी के द्वारा हुआ, तीनों सत्रों को संबोधित किया। फर्स्ट संशोधन के द्वारा ये प्रोविजन किया गया कि तीनों संशोधन, तीनों सत्रों को बेसिकली संबोधित करना जरूरी नहीं है, वार्षिक सत्र को संबोधित कर देंगे तो हो जाएगा, और बाकी फिर वो नवगठित के बाद वाला तो याद रखना ही है। ठीक है, अब अभिभाषण कौन लिखता है ये भी आप लोगों को क्लियर हो गया। अब यहाँ पे देखना है लोकसभा सचिवालय की भूमिका। लोक संबोधन एक कार्यक्रम है जो समारोह और प्रोटोकॉल से जुड़ा होता है, और लोकसभा सचिवालय बेसिकली अभिभाषण की व्यवस्था कौन करता है, तो लोकसभा सचिवालय की पूरी की पूरी जिम्मेदारी होती है इस अभिभाषण की पूरी की पूरी व्यवस्था करना। तो ये है आपका अभिभाषण। तो वर्तमान में क्या स्थिति है, तो दो मौकों पे ही राष्ट्रपति अभिभाषण देते हैं, मैं कई बार रिपीट कर चुकी हूं। अगला मुद्दा क्या है, इसका महत्व क्या है भाई? तो सबसे पहला महत्व है नीतिगत घोषणाएं, यानी ये जो अभिभाषण है वो सरकार के लिए जो नीतिगत और जो विधायी घोषणाएं हैं वो करने के लिए एक मंच के तौर पे काम करता है। सरकार आने आने वाले वर्षों में क्या-क्या नीतिगत कार्य करेगी, क्या-क्या योजनागत और विकास करेगी, कौन-कौन सी घोषणाएं करेगी, इस अभिभाषण के माध्यम से हमें सरकार के विजन का, सरकार की नीतियों का, सरकार की योजनाओं का बहुत आसानी से पता लग जाता है। साथ ही ये सरकार का रिपोर्ट कार्ड भी होता है, यानी ये ना केवल आने वाले वर्षों की नीतियों को घोषणा करेगी, बल्कि पिछले सालों में सरकार ने जो अचीव किया है, सरकार की जो उपलब्धियां हैं, उसका भी हमें अभिभाषण के माध्यम से पता लगता है। ठीक है, अब एक मुद्दा और आता है जो बहुत महत्वपूर्ण है कि क्या यह राष्ट्रपति का संवैधानिक दायित्व है, यानी राष्ट्रपति अगर इस भाषण से असहमत हो तो, तो क्या राष्ट्रपति मना कर सकते हैं इसको पढ़ने से, या स्पेशली उन पैराग्राफ्स को पढ़ने से मना कर सकते हैं राष्ट्रपति? तो ध्यान रखिएगा, राष्ट्रपति या राज्यपाल विधायिका को संबोधन देने के संवैधानिक कर्तव्य को निभाने से इनकार नहीं कर सकते। राष्ट्रपति को अभिभाषण पढ़ना ही पड़ेगा, राज्यपाल को अभिभाषण पढ़ना ही पड़ेगा। हालांकि राज्यपाल के केस में इसके दो तीन मुद्दे आए, उन पे भी हम डिस्कस करेंगे। यानी ये राष्ट्रपति और राज्यपाल का संवैधानिक दायित्व है कि उन्हें उस अभिभाषण को पढ़ना पड़ेगा। लेकिन ऐसे भी हालात हो सकते हैं जब सरकार द्वारा किए गए जो है भाषण से भटक जाएं या जानबूझ के उन पैराग्राफ्स को छोड़ दे जिनको ये पढ़ना नहीं चाहते। लेकिन अब तक किसी राष्ट्रपति के मामले में ऐसा मामला सामने नहीं आया है, यानी आज तक कोई भी ऐसी असहमति का मामला राष्ट्रपति के मामले में सामने नहीं आया जब राष्ट्रपति ने अभिभाषण को पढ़ने या उसके किसी खंड को पढ़ने से इनकार कर दिया, क्योंकि ये संवैधानिक दायित्व है। लेकिन राज्यपालों के मामले में ऐसे वाद हमें देखने को मिले, जैसे आप देखोगे।
हाल ही में तमिलनाडु के राज्यपाल ने विधानसभा में पढ़े गए अपने भाषण में बदलाव किए। तमिलनाडु के राज्यपाल ने बदलाव कर दिए अपने भाषण में। उसके बाद तमिलनाडु के मुख्यमंत्री ने मुख्यमंत्री को हस्तक्षेप करना पड़ा और एक प्रस्ताव पेश करना पड़ा जिसमें मांग की गई कि केवल राज्यपाल को दिया गया मूल भाषण ही रिकॉर्ड में रखा जाएगा, यानी कि जो भाषण सरकार ने लिख के दिया है वही भाषण मूल रिकॉर्ड में रखा जाएगा। कहने का अभिप्राय ये है, हम संवैधानिक तौर पे इस बात को मान सकते हैं कि जो भाषण सरकार लिख के देगी वही भाषण राष्ट्रपति या राज्यपाल को पढ़ना होता है। साथ ही 2020 में केरल में भी ये आ, मामला सामने आया था जब विधानसभा के अपने संबोधन के दौरान उन्होंने एक पैराग्राफ को पढ़ने से मना कर दिया। ठीक है, तो इस तरीके के विवाद भी हमें देखने को मिले, लेकिन राष्ट्रपति के संदर्भ में ऐसा विवाद हमें देखने को नहीं मिला है। तो पूरा का पूरा अभिभाषण का मुद्दा I think आपको अब जाके क्लियर हो गया होगा। मैं लास्ट में एक बार रिवीजन भी करा दूंगी। अगला मुद्दा है, लोकतंत्र में इसे महत्व क्यों दिया जाता है? तो भाई एक तो महत्व इसलिए कि एक इकाई के तौर पे संसद, ऐसे कुछ ही मौके होते हैं जब पूरी संसद, लोकसभा, राज्यसभा, राष्ट्रपति अभिभाषण दे रहे हैं। आपको पता है कि राष्ट्रपति भी संसद का हिस्सा होते हैं, जब पूरी संसद हमें एक साथ दिखती, ठीक है, तो एक तो इसका ये महत्व है। दूसरा है, ये एक औपचारिक कार्यक्रम है, बेसिकली समारोह प्रोटोकॉल से जुड़ा हुआ है। मैं आपको बता ही चुकी हूं, लोकसभा सचिवालय बड़े पैमाने पर इस जो क्षण है इसकी तैयारी करता है। तो ये हो गया अभिभाषण। अब राष्ट्रपति ने अभिभाषण दे दिया, अब बारी आती है धन्यवाद प्रस्ताव की। ये धन्यवाद प्रस्ताव क्या होता है? जब राष्ट्रपति संबोधन कर देंगे, है ना, अपना अभिभाषण पढ़ देंगे, उसके बाद सत्तारूढ़ सांसदों द्वारा दोनों सदनों में धन्यवाद पेश किया जाता है। जो सत्तारूढ़ सांसद हैं उन्हें धन्यवाद प्रस्ताव पेश करना पड़ेगा। ध्यान रखिएगा, यदि ये धन्यवाद प्रस्ताव पेश करने में विफल रहते हैं तो सरकार गिर जाती है। धन्यवाद मतलब ये समझा जाता है कि सरकार बहुमत में नहीं है। मैं अभी बताऊंगी आप लोगों को। तो पहली बात, सत्तारूढ़ दलों को बेसिकली जो सदस्य हैं उनको दोनों सदनों में धन्यवाद प्रस्ताव पेश करना पड़ेगा। इस प्रस्ताव पे तीन से चार दिन तक विचार विमर्श होता है, चर्चा होती है, विपक्ष वाले भी अपना इनपुट देते हैं कि भाई ये मुद्दा और इसमें शामिल किया जाना चाहिए था कि या, या फिर इस तथ्य को बढ़ा चढ़ा के पेश किया गया है, मतलब अलग अलग अपने जो भी इनपुट्स हैं उनके वो देंगे। यानी तीन चार दिन इस पे चर्चा चलेगी और दोनों सदनों के जो सांसद हैं वो शासन व्यवस्था पे व्यापक बहस करेंगे, व्यापक चर्चा विचार विमर्श करेंगे। इस बहस के बाद प्रधानमंत्री दोनों सदनों में धन्यवाद प्रस्ताव का जवाब देंगे। ध्यान रखिएगा, दोनों सदनों में धन्यवाद प्रस्ताव का जवाब देंगे और सांसदों द्वारा जो भी मुद्दे उठाए गए हैं उनका भी जो प्रधानमंत्री है वो जवाब देंगे। यानी तीन चार दिन चर्चा के लिए छोड़ दिया गया, बहस हुई, विचार विमर्श हुआ, फाइनली जो प्रधानमंत्री है वो जवाब देंगे इन सांसदों के द्वारा उठाए गए प्रश्नों का भी।
उसके बाद फिर प्रस्ताव को मतदान के लिए रखा जाता है। जब प्रधानमंत्री ने अपना भाषण दे दिया तो जो प्रस्ताव होगा उसके, उसको मतदान के लिए रखा जाएगा और जो सांसद हैं वो प्रस्ताव में संशोधन करके अपनी असहमति भी व्यक्त कर सकते हैं। जैसे विपक्ष के जो सांसद हैं वो प्रस्ताव में कुछ संशोधन करके भी अपनी सहमति व्यक्त कर सकते हैं। अब आप सोचो, लोकसभा में यह सहमति व्यक्त करना थोड़ा कठिन हो जाएगा। क्यों? क्योंकि सामान्यतः लोकसभा में सरकार का बहुमत होता है तो विपक्ष ज्यादा कुछ कर नहीं पाएगा। लेकिन राज्यसभा में मतलब नॉर्मली विपक्षियों की संख्या ज्यादा होती है विपक्ष वालों की, है ना, तो ऐसे में मतलब तुलनात्मक तौर पे तो ऐसे में वहां कुछ संशोधन पारित भी हो सकते हैं। तो एक क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ध्यान रखिएगा, विपक्षी सांसदों ने पांच मौकों पर 1980, 1989, 2001, 15, 16 में राज्यसभा में धन्यवाद प्रस्ताव पर संशोधन पार, संशोधन पारित करने में सफल रहे हैं, लेकिन लोकसभा में ये कम सफल रहे हैं, क्योंकि लोकसभा में सरकार का बहुमत होता है तो विपक्षी सांसद कोई ऐसा संशोधन पारित करने में कम सफल, निश्चित तौर पे कम सफल हो पाएंगे। ठीक है, तो आपसे अब ये पूछा जा सकता है कि आज तक किसी भी धन्यवाद प्रस्ताव को बिना संशोधन के ही पारित किया गया दोनों सदनों से, तो गलत हो जाएगा। राज्यसभा में पांच ऐसे मौके आए हैं जब धन्यवाद प्रस्ताव को कुछ संशोधनों के साथ पारित किया, विपक्षियों के द्वारा, मतलब कुछ संशोधन एड ऑन किए गए, उसके बाद पारित किया गया। तो यहां से पीटी का पॉइंट बन जाता है आप लोगों को। ये बात ध्यान रखिएगा कि धन्यवाद प्रस्ताव दोनों सदनों में पारित होना जरूरी होता है। धन्यवाद प्रस्ताव यदि पारित सरकार नहीं करा पाई, हालांकि ये कभी ही होता है क्योंकि नॉर्मली सरकार है तो सरकार का बहुमत है, तो सरकार की हार के समान होता है। और धन्यवाद प्रस्ताव को कभी-कभी अविश्वास प्रस्ताव का भी सामना करना, मतलब अविश्वास प्रस्ताव भी समझा जाता है। मतलब सिंपल सी बात है, यदि धन्यवाद प्रस्ताव पारित नहीं हुआ तो उसे अविश्वास प्रस्ताव समझा जाएगा और सरकार गिर भी सकती है। इसलिए ये अनिवार्य होता है कि सरकार के द्वारा दोनों सदनों में धन्यवाद प्रस्ताव पारित कर दिया जाए। पहली बात। दूसरी बात, ऐसे पांच मौके आए हैं जब राज्यसभा में विपक्षी सांसदों ने कुछ संशोधनों के साथ उसको पारित करवाया। ठीक है, तो ये पॉइंट भी आपको ध्यान रखना है। तो ये था पूरा का पूरा राष्ट्रपति का अभिभाषण और धन्यवाद प्रस्ताव। ऐसा कोई भी मुद्दा अब नहीं बचा है जहां से पीटी में क्वेश्चन अगर इस टॉपिक से आए तो आप करने में विफल हो जाओ, आप हर एक क्वेश्चन करने में सक्षम हो जाओगे। मैं अभी रिवीजन कराने वाली हूं, उससे पहले मैं आपको बता दूं, यदि आप 2025, 26, 27, 28 में जो भी UPSC का अटेम्प्ट यदि देना चाहते हो और एक व्यवस्थित तरीके से अपनी क्लासेस करना चाहते हो तो आप हमारे P2I batch prelims to interview batch से जुड़ सकते हो। ध्यान रखिएगा, इसमें पीटी, मेंस, इंटरव्यू तीनों लेवल की प्रिपरेशन कराई जाएगी। तेरह से चौदह महीने में आपका पूरा सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा। डेली आंसर राइटिंग की सुविधा है। अब पीटी में आपकी स्पेशल क्लासेस होंगी जो कि बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट होंगी। इंटरव्यू गाइडेंस प्रोग्राम भी इसमें इंक्लूड है। यदि आप पीटी पास करते हैं तो दिल्ली में जो है हमारा हेड ऑफिस जहां है गुड़गांव में, वहां पे आपको दो तीन महीने रखना, आपको अपनी गाइडेंस में पढ़ाना सब फ्री ऑफ कॉस्ट होगा। निःशुल्क आवासीय सुविधाएं होंगी। तो बहुत ही और बेहतरीन टीम आपको पढ़ा रही है। आप किसी भी टीचर की क्लासेस को इसी चैनल पे देख सकते हैं, सुन सकते हैं। तो देर किस बात की, अगर एडमिशन लेना ही है, अगर आपको 2025, 26, 27 में अटेम्प्ट देना है तो बिना देर किए हुए StudyIQ की ऐप या वेबसाइट पे या फिर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया होगा, वहां पे जाके आप एडमिशन ले लीजिए। एडमिशन लेने से पहले आप कोड यूज कर लीजिएगा L D L I V E L D live. L D live code करने से आपको ये कंप्लीट बैच मात्र तेईस हजार नौ सौ निन्यानवे में मिल जाएगा। ठीक है, 9 फरवरी से क्लासेस शुरू हो रही हैं, तो फटाफट जाइए और एडमिशन ले लीजिए। इसके साथ ही दोस्तों मेरी सारी क्लासेस के लिंक, टाइमिंग, नोटिफिकेशन, पीडीएफ वगैरह आपको Lalita Dahiya academy Telegram channel पे मिल जाएंगी। इंस्टाग्राम, फेसबुक पेज सेम नाम से है, आप यहाँ पे भी मेरे से जुड़ सकते हैं। बाकी पीवाईक्यू की क्लासेस मैं अभी करा रही हूँ, जो मैं UPSC के पिछले सालों के जो क्वेश्चंस हैं वो करा रही हूँ सुबह दस बजे। आप अगर चाहें तो उस क्लास से भी जुड़ सकते हैं। एक बार फटाफट दृष्टि डालते हैं। सबसे पहले हमने इतिहास देखा, यूके से इसकी सोलहवीं शताब्दी में परंपरा रही है, अमेरिका में भी इसकी परंपरा रही है। सबसे पहले उन्नीस सौ उन्नीस के अधिनियम में इसकी बात की गई थी। उन्नीस सौ सैंतालीस से पचास के बीच कोई अभिभाषण नहीं हुआ। पहला अभिभाषण राजेंद्र प्रसाद ने इकतीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को जो है दोनों सदनों को संबोधित किया। संविधान की शुरुआत में राष्ट्रपति के लिए प्रत्येक सत्र को संबोधित करना जरूरी था, लेकिन पहले संविधान संशोधन के द्वारा केवल पहले सत्र को संबोधित करना ही अनिवार्य रखा गया, बाकी सत्र को संबोधित करने की जो अनिवार्यता थी उसको समाप्त कर दिया गया। इसके साथ ही आपको ध्यान रखना है जो आर्टिकल सत्तासी है दो अवसरों पर अभिभाषण की बात करता है, प्रत्येक वर्ष के पहले सत्र में और प्रत्येक नई लोकसभा के पहले सत्र में राष्ट्रपति अभिभाषण यानी दोनों सदनों को संबोधित करेंगे। भूमिका मैं आपको बता ही चुकी हूं, सरकार के अचीवमेंट, सरकार की जो नीतियां हैं वो उनका हमें पता लगता है, और लोकसभा सचिवालय की भूमिका होती है पूरे अरेंजमेंट्स कराने में। इसका यदि महत्व की बा, बात हम कर ही चुके हैं, राष्ट्रपति का ये संवैधानिक दायित्व है और राज्यपाल का भी ये संवैधानिक दायित्व है कि वो उस अभिभाषण को पढ़ें। हालांकि राज्यपालों के द्वारा कुछ उल्लंघन के मामले आए हैं, इन पे अभी डिसीजन नहीं हुआ है कि क्या होना चाहिए, लेकिन अभी तक आपको यही याद रखना है कि ये एक संवैधानिक बाध्यता है। अगला मुद्दा मैंने आप लोगों को बता दिया कि धन्यवाद प्रस्ताव का क्या प्रोसीजर होगा, है ना। जो जो सत्ता पक्ष है वो धन्यवाद प्रस्ताव दोनों सदनों में पारित करेगा। तीन चार दिन चर्चा होगी, बहस होगी, विचार विमर्श होगा, राष्ट्रपति भाषण देंगे, जो सांसदों ने मुद्दे उठाए हैं उसका जवाब देंगे और फाइनली क्या कर दिया जाएगा, इसे दोनों सदनों द्वारा पारित करा दिया जाएगा। ऐसे पांच मौके आए हैं जब राज्यसभा में धन्यवाद प्रस्ताव को संशोधनों के साथ पारित किया गया। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, मैं आपको बता चुकी हूं कौन से पांच मौके। और फाइनली धन्यवाद प्रस्ताव पारित कराना अनिवार्य होता है किसी भी सरकार के लिए। यदि सरकार ने पारित नहीं, मतलब सरकार इसे पारित नहीं कर पाई तो ये अविश्वास प्रस्ताव के समकक्ष ही होता है। ठीक है, तो इस तरीके से आशा करती हूँ आपको ये परिचर्चा अच्छी लगी होगी। यदि क्लास अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक जरूर करें, जितना ज्यादा शेयर कर सकते हैं उतना ज्यादा शेयर करें, कमेंट करें और Lalita Dahiya अकेडमी टेलीग्राम को फॉलो करें, वहां पे सारी क्लासेस के लिंक, टाइमिंग, नोटिफिकेशन सब मिल जाएगा। बाकी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया होगा, वहां जाके एलडी लाइव कोड का प्रयोग करके आप एडमिशन ले सकते हैं। Thank you so much guys, all the best.
Hindi में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.